नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपका सर्वप्रथम फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते हुए जितने भी प्रश्न यहाँ पर आपके रहेंगे उन सभी का आंसर इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपेरिजन में थोड़ी शॉर्ट है, जो फास्ट डिसीजन टेकिंग हैबिट को इंडिकेट करता है और इस कंडीशन में थोड़ा चुस्ती, स्फूर्ति या उत्साहित होकर के अत्यधिक काम करने की प्रवृत्ति होती है। यानी बहुत जल्द अपने काम को ख़त्म करना है, बहुत जल्दी अपने लिए गए निर्णयों पर काम करना, ये सोच पर जो है अमल करना, इस प्रकार के योग निर्मित होते हैं। तो थोड़ा ये इम्पेशेंट टाइप के नेचर को दर्शाता है और फिंगर के बीच में ऐसा गैप थोड़े अधिक खर्चीलेपन की निशानी हो जाती है। खर्चों पर नियंत्रण थोड़ा कम होता है, तो सेविंग के बजाय इन्वेस्टमेंट पे ज़्यादा ध्यान देना आपके लिए ठीक रहेगा। और लिटिल फिंगर आपकी बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, तो ये स्टेज फियर देता है। इस कंडीशन में दस लोगों के सामने अपनी बात को खुल करके कह नहीं पाते अथवा स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होना या मन के अंदर बात को दबाना, थोड़ा सा रिजर्व टाइप का नेचर होता है। और इस कंडीशन में कभी भी एक समय पर एक से ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन सभी कार्यों में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है और कभी बिना सोचे समझे कमिटमेंट भी नहीं करना चाहिए। मनी मैनेजमेंट वीक होता है तो धन अपने पास ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। कहीं भी सिग्नेचर करते समय थोड़ा एहतियात बरतना चाहिए, थोड़ा अच्छे से एनालिसिस करके कोई भी काम करना चाहिए। जब ये सारी चीज़ें आप करेंगे और एक समय पर खासकर एक काम करेंगे और प्रॉपर प्रो कॉन्स एनालिसिस या दूरदर्शिता रख करके काम करेंगे तो आपके हर काम में परफेक्शन, स्टेबिलिटी आएगा और ज़्यादा ग्रोथ आपको आपके प्रोफेशनल लाइफ करियर में देखने को मिलेगा और बहुत ही सरलता से आपके सारे काम बनते दिखेंगे। अदरवाइज़ क्या होता है इस कंडीशन में कि सोचते बहुत ज़्यादा हैं और उसके रिगार्डिंग प्लानिंग भी बहुत अच्छी कर लेते लेकिन एग्जीक्यूट नहीं कर पाते और वो सारे काम बहुत जल्दी कर लेते हैं जिसके रिगार्डिंग सोचा ना हो। तो इस कारण से अभी भी ये प्रश्न निकल के आ रहा है कि घर कब बनेगा, गाड़ी कब आएगी, तो वो इसी कारण से। तो यहाँ पर अगर आपने बुध को ठीक कर लिया या निर्णय लेने की जो योग्यता उसको अगर ठीक कर ली, नेतृत्व करने की जो सक्षमता उसको ठीक कर लिया, सही समय पर सही निर्णय ले लिया और एक काम ख़त्म कर दूसरा काम हाथ में लिया, तो बहुत जल्दी ही ये सारी चीज़ें आपकी लाइफ में बढ़ेगी। इसीलिए इस विषय को थोड़ा ज़्यादा डिटेल में बताया गया है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ, फर्स्ट फिंगर की लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है, हालांकि बहुत कोई फ़र्क नहीं है दोनों फिंगर में। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, तो जीवन में कभी किसी प्रकार का जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं और सूर्य की उंगली भी ठीक होने के कारण रिस्क टेकर होता है नेचर, तो कोई भी नया काम शुरू करने से भी पीछे नहीं हटते हैं। खुद के मेहनत पराक्रम, खुद के ज्ञान बलबूते पर जीवन में तरक्की करते हुए, सुख सुविधा अर्जित करते हुए ज़्यादा देखने को मिलते हैं। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मित्रतापूर्वक स्वभाव, तो वहीं यहाँ की आड़ी रेखाएं रिश्तों में होने वाले थोड़े अनबन मतभेद दूरियों को दर्शाता है, लेकिन अंततः सारे रिश्ते अच्छे से निभा पाने में आप यहाँ पर सक्षम रहेंगे। फिंगर के जो यहाँ पर नोट्स है वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है, तो डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फैलेंजेस की स्थिति वैसे ठीक है आपका, इंटरनल मार्क्स भी डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी और रोग प्रतिरोधक क्षमता आपके अंदर बिल्कुल ठीक रहेगा। और थंब का साइज़ यहाँ पर आपका देखा जाए तो थोड़ा सा शॉर्ट है, तो टू द पॉइंट बात करना सुनना ही यहाँ पर आप ज़्यादा पसंद करेंगे। और यहाँ पर आपका जो यव का चिन्ह है वो थोड़ा सा ओपन है, तो इस कंडीशन में ये इसी बात को दर्शाता है कि पैसा तो आता अच्छा है लेकिन रुक नहीं पाता, सदुपयोग नहीं हो पाता। वैसे ही कोई काम कंसिस्टेंस आपसे होता नहीं है, कंसिस्टेंसी में यानी रुक रुक करके काम होने के योग निर्मित होते हैं। तो रेगुलर बेस्ड मंदिर विजिट करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए और दान धर्म जैसी चीज़ें जीवन में लगातार करती रहनी चाहिए। तो इससे क्या होता है कि peace, happiness, mental stability, growth, opportunities and wealth, ये सारी चीज़ें बढ़ते हुए फिर देखने को मिलता है। जहाँ पाम का जॉइंट पॉइंट है वहाँ पर मांसल कम है, तो flexible nature, attitude and personality होती है, जिसके तहत समय परिस्थिति के अनुसार बड़ी सरलता से ढल जाते हैं और अपने लिए गए निर्णय या बनाए गए योजना में भी सरलता से परिवर्तन कर लेते हैं। जब भी पाम का साइज लंबाई में ज़्यादा देखने को मिले तो ये lots of dream, desire and ambitions create करता है, यानी जीवन के प्रति बड़ी सोच अप्रोच होती है और यहाँ पर बोलकर या बुद्धि का उपयोग कर जीवन में ज़्यादा कहीं ना कहीं उन्नति करते हुए ज़्यादा जो है देखने को मिलते हैं, यानी शारीरिक मेहनत थोड़ी कम होती है। अब यहाँ एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत करा, तो आपका जो जुपिटर माउंट है पहली बात तो डेवलप बहुत अच्छा है। इस प्रकार का जब जुपिटर होता है तो बच्चे बहुत लायक निकलते हैं, सांसारिक पारिवारिक दाम्पत्य सुख बहुत अच्छा मिल पाता है और बच्चे का बारहवीं भी अच्छा से यहाँ निकलेगा और उनका जो करियर है वो तो उन्हीं के हैंड से पता चलेगा। लेकिन ये जो आड़ी रेखा सेपरेट जा रही है ये वाली, ये इस बात को दर्शाती है कि बच्चे बहुत संस्कारी लायक निकलेंगे और आपका नाम कहीं ना कहीं बढ़ाएंगे या रोशन ही करेंगे। तो ये योग बहुत अच्छा देखा। दूसरा triangle का जैसे भी साइन बनता है जुपिटर के ऊपर तो समाज में इज्जत सम्मान प्राप्त होता है, बड़ा पद सम्मान प्राप्त होता है, किसी प्रकार की रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं होती, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा घर से लेकर के तमाम तरह के सुख सुविधा युक्त जीवन शैली आपकी निश्चित रूप से होगी, बच्चे के भी सहयोग से होगी इवन। इसके अलावा जो सेपरेट एक अनदर स्ट्रेट लाइन आप देख रहे हैं, ये वर्कोहोलिक लाइन होती है। इस कंडीशन में खाली बैठना पसंद नहीं होता, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखे रखना ये बेसिक नेचर में होता है। और लर्निंग कैपेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, यानी सीखने समझने या बातों को याद रखने की सक्षमता, यानी ग्रेस्पिंग स्किल्स। तो ये जुपिटर ओवरऑल आपके कहीं ना कहीं आने वाले समय में टॉप पोजीशन, अथॉरिटी और ज़्यादा नेम रिस्पेक्ट बढ़ने जैसे योग और अधिक किसी भी काम में स्पेशलाइज्ड यानी स्पेशलिस्ट होने जैसे योग यहाँ पर इस प्रकार का गुरु दर्शा रहा है। तो गुरु की स्थिति तो बहुत अच्छा है, बच्चे से तो खासकर बहुत आपको लाभ मिल पाएगा और इच्छा मनोकामनाओं की भी पूर्ति हो पाएगी।
शनि की स्थिति दबी हुई है तो कोई काम समय पर इस कंडीशन में नहीं होता है। रुक रुक करके देरी से और अनेकों यानी एक से अधिक प्रयासों के बाद काम बनते हुए देखने को मिलता है। और ये जो आड़ी रेखा है ये थोड़ा मूड स्विंग्स देती है, यानी इमोशंस फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस देती है। वैसे आपका देखा जाए नेचर तो प्रैक्टिकल लॉजिकल मनी माइंडेड है, लेकिन ये जो ऊपर की तरफ रेखा गई है ये आपको थोड़ी भावुक बनाती हैं, जिसके तहत दिल से ज़्यादा सोचना, दिल के द्वारा अत्यधिक निर्णय लेना, और नीचे की तरफ जाने वाली रेखा थोड़ा एग्रेसिव बनाती है। डिपेंड करता है कैसा समय परिस्थिति है, उसके अनुसार इस प्रकार की भावनाओं में परिवर्तन होते रहता है। अब यहाँ पर हम देखेंगे तो इसका असर आपकी लक लाइन में ये पड़ रहा है कि आपकी जो भाग्य रेखा है वो यहाँ पर शनि तक पहुँच गई है, इवन आगे भी बढ़ी है, लेकिन रेखाओं के द्वारा कटी हुई है, शनि दबा हुआ है, तो किसी भी काम में एक बार में संतुष्टि नहीं मिलता। इनफैक्ट एक बार में काम बनता भी नहीं है। भाग्य है, अपॉर्चुनिटीज़ आएगी, ग्रैब प्रॉपरली नहीं हो पाएगा। यहाँ पर आपके जीवन का सबसे जो कष्टमय समय रहा है या जो दिखाई पड़ रहा है उस समय आपका रहा है थर्टी सिक्स से लेकर के अराउंड थर्टी नाइन तक, यानी तीन से साढ़े तीन साल तक। इसमें शारीरिक कष्ट, परेशानी, धन हानि और मानसिक तनाव, ये तीनों चीज़ें आई थी। लेकिन आपके जीवन में जैसे कि हम देख सकते हैं कि सपोर्टिव लाइन है, यानी guardian angel and protection line है, तो इसने आपको इन सारी चीज़ों से बचाया। तो अभी आपकी उम्र फोर्टी टू के आसपास में होने को आई है और अब जो है यहाँ पर बहुत अच्छे साइंस बनने लग रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर आप square का साइन दे, एक देख पाएंगे, फिर एक और square का साइन यहाँ बनता दिख पाएगा आपको, फिर एक छोटा सा square इधर भी बनता दिख पाएगा। तो ये जितने भी square जैसे साइन है ये मंगल के क्षेत्र पर मेनली बन रहा है और ये प्रॉपर्टी देता है। और इस कंडीशन में इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छे जगह होता है, प्रॉस्पेरिटी प्रॉपर्टी जैसी चीज़ें बढ़ती हैं। और ये जो कॉम्बिनेशन है सूर्य से भी जो है इन्वॉल्व है, तो सूर्य कारक इसका है जॉब का, प्रोफेशनल लाइफ का और मनी का। तो ये तीनों चीज़ें बढ़ेगी, यानी जॉब में अथॉरिटी पावर बढ़ेगी जो कि जुपिटर भी दर्शा रहा है मात्र दो साल के अंतर्गत, प्रॉपर्टी के भी योग मात्र दो साल के अंतर्गत निश्चित रूप से हो जाएगा, एंड पैसा, ये तीनों चीज़ें बढ़ने वाली है। और इसीलिए फोर्टी फोर के एज पर आकर के और फोर्टी फोर एंड फोर्टी फाइव के पीरियड में प्योर आपकी जो लक लाइन है एकदम स्ट्रांगली रन कर रही है, कोई भी आड़ी तिरछी रेखा नहीं हो और एकदम ये हृदय रेखा को क्रॉस कर शनि तक पहुंच गया। तो इसीलिए इच्छा मनोकामना की पूर्ति पैंतालीस की उम्र के आसपास तक आते आते हो जाएगी आपकी। और जब भी शनि पर एक से अत्यधिक रेखा होती है तो एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने का आदिपन देखने को मिलता है। इसके अलावा जब भी बीच में कुछ इस प्रकार की रेखा हो तो इसे विद्या रेखा कहते हैं, दूसरों को एडवाइस सजेशन अच्छा दे पाते हैं। वहीं और ये जो रेखा देख रहे हैं आप, ये रेखा धार्मिक बनाती है, दयालु बनाती है। आप जैसे जातक इतने ईमानदार होते हैं कि पैसा कहीं पड़ा भी मिला तो उसको सीधे ले जाकर मंदिर में दे आएंगे, कहीं और दे आएंगे या उठाएंगे ही नहीं। और चाह करके भी अपॉर्चुनिटी आती हुई है उल्ट, यानी दो का चार करने की, लेकिन नहीं कर पाएंगे आप, सिर्फ इसके कारण। ये आपको सात्विक बनाएगी।
अब यहाँ पर यही सारे कर्म जो हैं आपके बहुत अच्छे निकलेंगे। कहाँ से निकलेंगे? बच्चे से निकलेंगे, क्योंकि बच्चे बहुत काबिल निकलेंगे। अब वहीं हम जीवन रेखा में देखें तो लगातार यहाँ पर आपकी प्रोग्रेस की लाइन निकलती हुई दिखाई पड़ रही है और इनका एज ज़्यादा नहीं है, यही फोर्टी टू फोर्टी फोर के आसपास से ये बहुत ज़्यादा ही एक्टिव यहाँ पर हो रही है। और अगर हम जीवन रेखा के ऊपर और देखें तो ये जीवन रेखा और ज़्यादा स्मूथ होती चली जा रही है। तो ये सब इस, इसी बात को दर्शा रहा है कि आने वाला समय सुख सुविधा युक्त जो है रहेगा। और ऐसा नहीं है कि ये फोर्टी फोर में आपको इतनी प्रसिद्धि या सुख सुविधाएँ मिल रही है। उम्र तकरीबन सैंतीस के आसपास में, उम्र तकरीबन अड़तीस और उनतीस के बीच में भी अच्छा कहीं ना कहीं भाग्योदय, धन लाभ या इच्छा मनोकामना की पूर्ति हो पाई है। यहाँ पर सूर्य के ऊपर एक कॉम्बिनेशन देखेंगे जिसमें देख पाएंगे कि शनि से रेखा निकल के सूर्य की तरफ गया है। तो इस कंडीशन में आप जैसे जातक बहुत ज़्यादा मेहनत करके, क्योंकि शनि कारक होता है एकदम प्योर श्रम का और सूर्य होता है कारक सफलता का, तो बहुत ज़्यादा जो लोग मेहनत करके सफलता हासिल करते हैं, एकदम जीरो से जो शुरू करते हैं, उनके हाथ में ये रेखा अधिकतर होती है। और ये रेखा इस बात को कंफर्म करती है, बताती है कि जीवन में जितना सोचा है उससे ज़्यादा ही मिलेगा। इसीलिए ओल्ड एज बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। और शनि पर मल्टीपल्स लाइन है आपके अराउंड फिफ्टी फोर के बाद में, जो अनेकों माध्यम से कहीं ना कहीं धन लाभ या मान सम्मान या इच्छा मनोकामना की पूर्ति को भी दर्शाता है। तो जब इस प्रकार की सूर्य रेखा हो तो कभी भी काम की या धन की अपॉर्चुनिटीज़ के ज़्यादा कोई कमी होती नहीं है। सूर्य के ऊपर एक छोटा सा क्रॉस है तो कई मरतबा ये होता है कि बहुत मेहनत के बाद रिकग्निशन नहीं मिल पाता है, यानी क्रेडिट नहीं मिल पाता, एक्सपेक्टेड गेन्स वैल्यूज़ नहीं मिल पाते। लेकिन यहीं से फिर रेखा निकल के आपके जो है बुध और सूर्य के बीच में जा रहा है, जो बुधादित्य योग का निर्माण करता है। तो इस कंडीशन में अपनी बुद्धि का सदुपयोग कर प्रगति कर पाते हैं और आलीशान घर के सुख से लेकर के तमाम तरह के सुख सुविधा युक्त जीवन शैली जी पाते हैं। और अभी जैसा हम देख पा रहे हैं कि square जैसे साइन तो बिल्ड हो ही रहे हैं, तो अपॉर्चुनिटी तो हंड्रेड परसेंट दो साल के अंदर बहुत अच्छा आएगा आपको जॉब के रिगार्डिंग एंड इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग। तो बिल्कुल अपॉर्चुनिटी को मत गवाइएगा अभी। इसके अलावा जब सूर्य की रेखा डबल लाइन के साथ चल रही हो तो ये एक से ज़्यादा चीज़ों में काबिलियत हासिल करने जैसे योगों को यहाँ पर दर्शाता है। एक से ज़्यादा माध्यम से नाम होता है। मरकरी की स्थिति यहाँ पर भी दब गई है, तो इस कंडीशन में मनी मैनेजमेंट अगेन वीक ये दर्शाता है। आप जैसे ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ तो ले लेते हैं, लेकिन उसको पूरा करने में दिक्कत आता है। और एक और कमी ये रहता है कि मन की बात तो सही समय पर नहीं कर पाते। जब वार्तालाप ख़त्म हो जाएगी, समय बीत जाएगा, तब बहुत अच्छे ख्यालात आएंगे अपनी बात को कहने के लिए। तो यहाँ पर बुध का जो रेमेडी वो आपको whatsapp पर भेज दिया जाएगा, ताकि communication skills, marketing skills, work management, इसी सारी चीज़ों में सुधार हो सके।
और बार्गेनिंग वगैरह भी ज़्यादा नहीं करा पाते इस कंडीशन में। कीमत से अधिक ही पैसा देकर सामान ले, लेते हुए अधिकतर पाए जाते हैं। हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति good sense of humour and flirty romantic nature देती है। इस हस्तरेखा में इसका तात्पर्य होता है कि लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते, कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढना, दूसरे की खुशी में शामिल होने जैसे योग यहाँ यह निर्मित करता है। और जब भी हृदय रेखा से बार बार रेखा नीचे की तरफ जाए तो अपने लोगों से धोखा मिलना, मिसगाइड, मिसयूज़ होना, एक्सपेक्टेशंस लूज होना, जो उम्मीद लगाई है वो सब खत्म होना, और अपना ही पैसा जो दिया वापस लेने में तकलीफ आना या जूझना अपने हक के लिए, ये सारे कॉम्बिनेशन आते। तो इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि पैसा संबंधी व्यवहार रखने से बचना चाहिए, बहुत ज़्यादा किसी से उम्मीद लगा लगाने से बचना चाहिए। उम्मीद लगाना है तो खुद से या ईश्वर से लगाइए, और भावनात्मक रूप से निर्णय लेने में थोड़ा आप कमी लाइए। यहाँ पर शनि पर जब भी हृदय रेखा रुकती है तो ये थोड़ा हिडन टाइप का नेचर देता है, तो मन की पूरी बात कभी किसी को नहीं कह पाते, थोड़ा सा हाइड कर लेते, छुपा लेते हैं, और हर एक व्यक्ति की प्रत्येक बात आप ज्ञात कर लेंगे। और जितनी भी रेखा यहाँ से निकल के ऊपर की तरफ जा रही है, इन रेखाओं का एक अच्छा लाभ ये होता है कि ये कहीं ना कहीं बड़े लोगों के साथ उठना बैठना या अच्छे कनेक्शंस होने के चांसेस को दर्शाता है। समाज में रुतबा, मान सम्मान या सामाजिक कार्यों में भाग लेने के कारण नाम सम्मान जैसी चीज़ें बढ़ाता है। इसीलिए आप सोशल वर्क तो हंड्रेड परसेंट कर पाएंगे अपने लाइफ में फोर्टी फाइव के बाद में। मस्तिष्क रेखा आपकी पूरी इंडिपेंडेंट चल रही है, जो बेहद ज़िद्दी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। इस कंडीशन में अधिकतर काम खुद के दम पर करना, किसी पर यानी किसी के कंधे पर बंदूक रखना, चलाना, यानी क्या होता है कि जब भी मस्तिष्क रेखा इंडिपेंडेंट चलती है तो घर के रीति रिवाजों को मानते हैं, लेकिन घर के एक प्रकार से बातों के अतिरिक्त नहीं रह पाते, किसी से दब करके नहीं रह पाते, किसी के अंडर में नहीं रह पाते, क्योंकि यह इंडिपेंडेंट नेचर पर्सनैलिटी का निशानी होता है। तो इस कंडीशन में सुन सबके लेंगे लेकिन करेंगे मन की, और मन मुताबिक अपने खुद के बुद्धि के मुताबिक अत्यधिक काम करते हुए पाए जाते हैं। यहाँ पर मस्तिष्क रेखा में बहुत सारी आप देख पाएंगे कि आपको मंगल की रेखा फिर राहु की रेखाएं आकर के काट रही हैं। जब इतनी सारी रेखाएं मस्तिष्क रेखा पे काटती हैं तो हमेशा मानसिक तनाव बना रहता है, मस्तिष्क पर एक अलग ही लेवल का लोड बना रहता है, कभी फैमिली का, कभी काम का, कभी गलत लिए गए निर्णय का, कभी जल्दबाजी हड़बड़ी के कारण। तो इस कंडीशन में शिव जी की आराधना करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। हमेशा शिवलिंग पर जल अर्पित करना, दूध अर्पित करना या अभिषेक करना मानसिक तनाव से सारी चीज़ों से राहत दिलाता है। और मस्तिष्क का क्या है कि आपकी एकदम स्ट्रेट है, तो इस कंडीशन में आप मानसिक रूप से बलवान हैं, इसीलिए इन सारे प्रकार के तकलीफ़ों को सरलता से झेल भी पा रहे हैं। अगर यही मस्तिष्क रेखा से डिक्लाइन हो गई होती तो गलत निर्णय लेने की योग्यता बन जाती।
लेकिन ये सीधे है तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, हार ना मानना, हर परिस्थिति का सामना डट करके करना, सारे कॉम्बिनेशन बार बार दिखाई दे रहे हैं। मानसिक तनाव की स्थिति बत्तीस तैंतीस में थी, चौंतीस पैंतीस में थी, सैंतीस के आसपास में भी थी और एक और यहाँ पर आ सकती है फोर्टी सिक्स के आसपास में। लेकिन वही है कि अब मरकरी लाइन यहाँ पर निकल रहा है तो ये आपको व्यापारिक गुण देगा, धन अच्छा देगा, आपके स्वास्थ्य में सुधार अच्छा देगा। तो जब मस्तिष्क रेखा ज़्यादा लॉन्ग नहीं होती, ये थोड़ी सी शॉर्ट मस्तिष्क रेखा में आ रही है तो स्टेप बाय स्टेप काम नहीं करते, शॉर्टकट में भी अपना काम बनाते हुए देखने को मिलते हैं। लेकिन किसी का बुरा नहीं कर पाएंगे, वो यहाँ पर आपका गुरु दर्शा रहा है। जीवन रेखा में यही सिस्टम रहा कि मंगल की रेखाएं आकर के बहुत ज़्यादा रुकावट, तकलीफ, परेशानी, अड़चने देती रही, कभी स्वास्थ्य संबंधी विषय में, कभी घरेलू तकलीफ परेशानी विषय में, कभी कुछ और छोटे मोटे जो है तकलीफ परेशानी के अतिरिक्त, जिसके कारण जीवन रेखा एक सिस्टमेटिक एक प्रकार से रन ही नहीं कर पा रहा है थर्टी सिक्स तक। तो तो थर्टी सिक्स तक तो बहुत उथल पुथल रही, थर्टी सिक्स के बाद से जो है भाग्योदय की स्थिति उत्पन्न हो रही है और अब जो है एक से ज़्यादा जगह पर रेसिडेंस होना, भाग्योदय निर्मित होना, यानी लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य का लाभ उठा पाना, सडन ग्रोथ प्रोग्रेस हो पाना, ये सारे कॉम्बिनेशन अब देखने को मिल रहे हैं। सहयोगी रेखा यहाँ पर उत्पन्न हुई है अराउंड थर्टी वन के एज से, तो इस उम्र से आपको दूसरों का, अपनों का सपोर्ट अच्छा मिलने लग रहा है थर्टी वन से और एक तकरीबन थर्टी फाइव से, और ये सपोर्ट आगे मिलते रह जाएगा। ईश्वरीय कृपा अनुकंपा अच्छी बनी रहेगी तो सारे इच्छा मनोकामना की पूर्ति निश्चित रूप से हो पाएगी। इसीलिए अब आपका घर, गाड़ी, ये सारे योग अब निर्मित होते दिखाई दे रहे हैं। मंगल आपको बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी या हड़बड़ी में निर्णय लेने पर मजबूर करते रहे हैं, बिना सोचे समझे अपनी बात को कहने पर मजबूर करते रहे हैं और बहुत ज़्यादा बेचैनी भी दिए हैं। आउटर मार्स डेवलप ठीक है तो मानसिक रूप से बलवान होने के कारण हिम्मत हौसला अच्छा होता है। और शुक्र के ऊपर अगर हम देखें तो यहाँ पर आड़ी रेखाएं बहुत ज़्यादा है, तो घरेलू जीवन से तकलीफ, परेशानी, चिंताएं हमेशा आती रही हैं, या फिर आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अपने ऊपर लिए हैं। तो जिसका भी शुक्र पर एक प्रकार से आड़ी रेखा इतनी ज़्यादा होती है, उनको डर रहता है कि उनका कहीं प्राइड एंड एक ऑनर यहाँ चला ना जाए, गर्व चला ना जाए। तो इस कंडीशन में हमेशा भाई ये रहता है कि कहीं धन कम ना हो जाए, कहीं घर परिवार को उतना सुख ना दे पाए, तो बेफिजूल का जो चिंता होता है जिसके द्वारा भय आता है, तब ऐसी आड़ी रेखा शुक्र पर आती है, जिसके कारण वैवाहिक जीवन में भी तनाव या घर परिवार घर परिवार में अनबन, तनाव, दूरियां जैसी स्थिति भी उत्पन्न होने लगता है। कुल देवी देवता की आराधना करना या दो आंवले का पेड़ लगाना, ये सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है। तो आप ये प्रैक्टिकल करिए, बहुत ड्रास्टिक और पॉजिटिव चेंजेस आप अपने लाइफ में फैमिली के रिगार्डिंग, पीस एंड हैप्पीनेस के रिगार्डिंग पॉजिटिवली देख पाएंगे। सीधी खड़ी रेखा अपॉर्चुनिटीज़ देती हैं ताकि लाइफ स्टाइल बेटर हो सके, तो अलग अलग प्रकार के लोग जुड़ेंगे। और इस कंडीशन में शुक्र आपको विकसित अच्छा है तो ये शारीरिक गठन अच्छा भी दे रहा है, बहुत जल्दी आपको हील कर रहा है। अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐशो आराम भरी ज़िंदगी भी व्यतीत जो है यहाँ पर करा रहा है। तो शुक्र को इतना ख़राब नहीं मारेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपने ही बेफिजूल की चिंता या ये जो राहु रेखा है इसने बहुत इल्यूजन यानी भ्रमित किया, उस कारण से भी बहुत ज़्यादा बेफिजूल के सोच विचार में पड़े हैं। तो इन सबसे दूर हटना अनिवार्य है। और यहाँ से जो रेखा ये निकल रही है ये एंसिस्टर ब्लेसिंग्स प्रॉपर्टी देती है और ये जो अनदर लाइन जा रही है इसे बिजनेस लक कहते हैं। तो कोई भी इंडिपेंडेंट वर्क करना, बिजनेस करना आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। मनी triangle है तो पैसा अच्छा आएगा, रुकेगा और सदुपयोग भी हो पाएगा। तो यहाँ पर पत्नी का स्वास्थ्य या रिलेशन के रिगार्डिंग थोड़ा तो दिक्कत दिख रहा है, घर परिवार के रिगार्डिंग उतना नहीं दिख रहा है क्योंकि सहयोगी रेखा अच्छी है, गुरु की कृपा है और यही रीज़न भी है कि गुरु की कृपा है तो आपका मैरिड लाइफ या फैमिली लाइफ में उतना स्ट्रेस वरीज बढ़ नहीं पा रहा है। तो यहाँ पर सिर्फ एक काम करना है कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग जैसी चीज़ों से दूर होना है, बेफिजूल के चिंतन मनन जैसी चीज़ों से दूर होना है, अपने पर भरोसा, हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद की लेनी है। और यहाँ पर आपको रेमेडी जो है सिर्फ और सिर्फ बुध की करने की ज़रूरत है और वो भी आप जो है शिवलिंग या शिव जी की ही आराधना से अच्छे से कर पाएंगे। बाकी चंद्र की स्थिति बढ़िया है, चंद्र विकसित होता है तो बोलचाल की कला में माहिर बनाता है, नए नए प्रकार के थॉट्स आते हैं, सकारात्मक सोच रवैया या शांतिप्रिय यहाँ व्यक्तित्व या मन को लड़ाई झगड़ा तमाम तरह ऐसी सारी चीज़ों से दूर रहने जैसे युवक को दर्शाता है। एक अनदर मून लक लाइन है, लेकिन ये ज़्यादा नहीं बढ़ पाई तो फॉरेन कनेक्शन या बर्थ प्लेस से दूर अपॉर्चुनिटी आ, आया था आपके जीवन में रसने बसने का, लेकिन ये रेखा जैसे आगे नहीं बढ़ पाई तो वो अपॉर्चुनिटी कहीं ना कहीं चल गई। लेकिन मन का तकरीबन सारा काम शुरू तो हो जाता है, एंड नहीं हो पाता, तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ शिव जी की आराधना करनी है। अगर हम देखें लेफ्ट हैंड में तो यहाँ पर भी आप देख पाएंगे कि मरकरी लाइन की स्थिति अच्छी जा रही है। तो इस प्रकार की मरकरी लाइन किसी भी प्रकार के सेल्फ एम्प्लॉयमेंट या इंडिपेंडेंट वर्क से ग्रोथ अच्छा दे देती है। और लक लाइन्स बार बार हार्ट लाइन पर रुक रहा है, आपके राइट में भी रुका था, लेफ्ट में भी रुक रहा है, तो भावनात्मक रूप से निर्णय लेने से यहाँ पर आपको बचना चाहिए और अपने ज्ञान को, स्किल्स को निरंतर बढ़ाते रहना चाहिए, तो आपके जीवन में धन, वैभव, कीर्ति, ये सारी चीज़ें जो है बढ़ पाएगी। और जैसे कि शुक्र से रेखा टच होकर के निकल रही है यहाँ पर, तो वाइफ के नाम से ही काम करने से आपको लाभ मिल जाएगा। वाइफ के नाम से घर लेने पे या गाड़ी लेने पे भाग्य की उत्पत्ति और ज़्यादा होती दिख रही है। और जो रेमेडी सजेस्ट किया गया किया गया है इसका शुक्र का, ये निश्चित रूप से आप करें ताकि तमाम तरह की सुख सुविधा युक्त जीवन शैली आपकी बढ़ सके। बहुत ज़्यादा जब आंतरिक रूप से बेचैनी महसूस होती है या मन भटकता है तब ऐसी लेफ्ट हैंड पे आड़ी रेखा आती है। तो शिव जी की आराधना इसीलिए करवा रहे हैं ताकि ये तमाम तरह के जो स्ट्रगल स्ट्रेसेस आ रहे हैं अननेसेसरीली ये ख़त्म हो सके। और आने वाले दो साल के अतिरिक्त पद, सम्मान, घर व सुख, ये चारों चीज़ें बढ़ेगी। आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।